एक जंगल में चुड़ैल और भूत रहा करते थे। चुड़ैल जो थी वो भूत की गर्लफ्रेंड थी। बहुत मेहनत करने के बाद चुड़ैल ने भूत को हाँ बोला था, लेकिन वो छोटी छोटी बातों पे गुस्सा हो जाया करती थी भूत से।
मैंने कहा ना, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, जाओ, तुम तो प्यार ही नहीं करते मुझसे।
जाना, ऐसा तो ना कहो तुम, तुम्हारे चक्कर में मैं बर्बाद हो गया हूँ, ना काम का ना धंधे का, बस तुम्हारे आगे पीछे ही नाचता रहता हूँ। अरे तुम ऐसा कैसे कह सकती हो कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता? मैं तो तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। I love you जाना, I love you so much.
ये बात सुनकर चुड़ैल मन ही मन बहुत खुश होती है, लेकिन वो अपनी खुशी भूत को जाहिर नहीं करती और गुस्से में बोलती है।
अपना ये झूठा प्यार अपने पास ही रखो। अगर मुझसे प्यार करते तो क्या मेरी तारीफ़ नहीं करते? मैं कभी भी कितना भी मेकअप कर लूँ और सुंदर लगूँ, कभी तारीफ़ नहीं करते।
अरे मेरी जान, तुम्हें मेकअप की या अच्छे कपड़ों की ज़रूरत ही क्या है? तुम बेहद खूबसूरत हो, तुम इस दुनिया की सबसे खूबसूरत चुड़ैल में से एक हो। जभी तो मैं तुम्हारा दीवाना हो गया हूँ। अब ज़्यादा भसूड़ी ना फैलाओ तुम, मान जाओ, I love you.
चुड़ैल थोड़े शर्माते हुए अंदाज में।
हाय, आप भी ना, आप बहुत मजाकिया हो। चलो मुझे अब ज़्यादा ना छेड़ो, मुझे शर्म आ रही है। तुम भी ना हद करते हो, ज़रा कुछ तो ख्याल रखा करो। कुछ भी बोलते हो, कुछ भी, जब मर्जी I love you, जब मर्जी किस्सी हट। अरे भाई, मेरा जो मन करेगा मैं तो वही करूँगा ना। मेरी चांद के टुकड़े जैसी तो मेरी गर्लफ्रेंड है, और तुम इतना शर्मा के रही हो। चेहरा तुम्हारा इतना ब्लश क्यों कर रहा है? जाना जाना, तुम मुझसे नाराज़ मत हुआ करो। हाँ नहीं तो चाहे तो किसी से भी पूछ लो।
क्या पूछ लूँ मैं किसी से भी? मुझे ना पूछना किसी से भी, बस मुझे तो तुमसे ही जानना है। तुम पहले ये बताओ, पूरा दिन कहाँ थे? आज मुझसे शाम को मिलने आए हो। रोज़ तो मेरे पीछे राल टपकाते हुए घूमते हो, लेकिन आज आज इतनी देर से आए हो, ऊपर से ये मौसम भी इतना ख़राब है।
तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाएं हम, तेरी बाहों में मर जाएं हम। तुझे
गाना सुनने के बाद चुड़ैल शर्माकर अपनी बहन से मिलने चली जाती है और भूत वहीं पर ही रह जाता है बाहर की साइड, क्योंकि उसकी बहन को भूत का साथ उसके साथ पसंद नहीं था। वो नहीं चाहती थी कि वो उसकी बहन भूत की गर्लफ्रेंड बन जाए। भूत को वो बिल्कुल पसंद नहीं करती थी।
अरे नास पीटी, तू इतनी कहाँ से आ रही है इतनी थकी हुई, और मैं तुझे सुबह से बुला रही, तूने तो पलट के जवाब भी ना दिया मुझे। कहाँ मर रही थी तू नास पीटी कहीं की? ये तो देख लिया कर कोई तुझे बुला भी रहा है या नहीं बुला रहा। अरे हद कर रखी है तूने तो बहन, ऐसे तो ना करा कर तू।
अरे दीदी चुप कर जाओ, चुप कर जाओ, बुढ़ापे में इतना भी ना बोलो कि हड्डियां जवाब दे जाएं। मैं तो आ ही रही थी, पर उस टाइम मैंने सोचा तुम आराम कर रही होगी, इसलिए मैं आई ना। और अब आई हूँ तो अब तू भी मेरे साथ ऐसी कर रही है। एक तो मैं इतनी बिजी इंसान।
अच्छी है, जरा बताइयो तू कहाँ बिजी थी, क्या कर रही थी? मुझे तो लगा तू उस भूत से ही मिलने लग गई दिखे थी। तूने हद कर रखी है, तू ना छोड़ेगी उसे। देख मुझे वो पसंद ना है, वो सबके साथ फ्लर्ट करता है, लेकिन तू सुधर ना रही है, उससे ही बातें करती रहती है।
अरे ना दीदी ऐसी बात ना है, मैं ना गई थी उससे मिलने, मैं तो सीधी तेरे पास ही आई हूँ। अरे दारी ऐसे इल्ज़ाम तो ना लगा तू मुझ पे। हाँ नहीं तो ऐसे करेगी तो मैं तेरे से भी मिलने ना आऊँगी। तूने तो हद कर रखी है दीदी। और ये चुड़ैलों जैसे बालें क्यों कर रखे हैं तूने?
अरे तू बेअकल है क्या? अरे क्यों भूल जावे है, हम दोनों बहन चुड़ैले हैं, चुड़ैले। हम इंसान ना हैं जो बाल संवारेंगे और लिपस्टिक लगाएंगे। हमारे बस की ना है ये सब, हम तो बस खून पी के अपनी प्यास और भूख मिटाएंगे। वहाँ दूसरी ओर लाल चुड़ैल मिल गई थी भूत को। लाल चुड़ैल वहाँ से जा रही थी, भूत रास्ते में खड़ा हुआ था। तभी लाल चुड़ैल उसे देखकर रुक गई।
अरे ओ नम, नम, लंबी लंबी नाक वाली औरत, चुड़ैल किधर को जा रही है? क्या हुआ, ऐसे घूर क्या रही है? आंखें निकाल लूंगा आंखें, समझ गई? चल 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 निकल यहाँ से। कहाँ जा रही थी वैसे छमिया, ये तो बता, मोटी मोटी आंखों।
आए हाय, मिल गया मनहूस मारा रास्ते में ही। ये नाच पीटा भी मेरा पीछा ही ना छोड़ता। अरे तुझे मैंने कितनी बार कहा है रे लोंडे, मेरे आगे पीछे मत नाचा कर। अरे तुझे पता नहीं है मेरा बॉयफ्रेंड है, फिर भी मुझे छेड़ता ही रहता है जब देखो। अबे तू क्या ही करके मानेगा, सुधर जा भाई सुधर जा, किसी दिन चप्पल खाएगा मुझसे बहुत तगड़ी वाली, फिर ना कहियो मेरे थूतड़ा लाल हो गया। ऐसी शक्ल के पे मैं चप्पल ही मारती हूँ, चप्पल।
ओए ओए ओए, किसी गलत फहमी में मत रह, तुझे छेड़ने से अच्छा मैं किसी और को ना छेड़ूं। तू आंटी है आंटी, अपने आप को लड़की ना समझ, समझी? आंटी कहीं की, आई बड़ी चल के। तुझे तो कोई बुढ़ा भी पलट के ना देखे। मैं तो बड़ा खूबसूरत भूत हूँ, और तुझे तो पता ही है मेरी तो गर्लफ्रेंड है, जो यहाँ की सबसे खूबसूरत भूतनी है वो मेरी गर्लफ्रेंड है। चल पतली गली पकड़ और सीधा निकल, जल्दी कर।
अरे नास पीटे करम जले, अबे आंटी किसे कह रहा है तू? अभी मेरी उम्र ही क्या है, नब्बे अस्सी साल ही तो है, और तूने मुझे आंटी बता दिया। ज़्यादा बन मत, वरना उल्टा करके इतना मारूंगी इतना मारूंगी तुझे सीधा कर दूंगी। नास पीटे करम जला, चला जाए यहाँ से, मनहूस मारे। अब मैं क्या ही करूँ, तू भूत है वरना तुझे दोबारा मार देती। चल यहाँ से हट।
ओए होए, आंटी को भी गुस्सा आता है, क्या बात है क्या बात है। आंटी तो पहले से ही लाल है, लोग बाग गुस्से में लाल होते हैं, लेकिन आंटी जी तो पहले से ही लाल हैं। लाल आंटी, ओ लाल आंटी, यहाँ से निकलने का आप क्या लोगी, हलवा पूड़ी या कुछ और? चलो चलो आंटी, आपका कोई काम नहीं बच्चों के बीच। आंटी कहीं की, इस पे लाइन मारूंगा, चल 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 निकल।
दोस्तों आप लोग देख रहे हो ना, फिर मत कहना अगर मैंने इसे भस्म वस्म कर दिया अपने जादू से। जल्दी से आप लोग सब्सक्राइब कर दें। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते इसीलिए इतना बोलता है। जिस दिन आप लोग सब्सक्राइब कर देंगे ना, उस दिन मैं इसकी मुंडी पकड़ूंगी और आसमान में घुमा डालूंगी। इसने मुझे बड़ा तंग कर रखा है, बेचारी बच्ची को फंसा रखा है, बच्ची को। इतनी सुंदर वो दिखती है महक, और ये कितना भयंकर पूरा दिखता है। लोग क्या इससे तो चुड़ैले भी डरे। इतना कहकर लाल चुड़ैल वहाँ से गुस्से में चली जाती है। पता नहीं उसका मूड कितना ख़राब हो गया था, इसीलिए वो बिना पीछे मुड़े रास्ते में चले जा रही थी, चले जा रही थी। दूर तक कोई दिखाई नहीं दे रहा था। उसके दिमाग में तो बस एक ही चीज़ घूम रही थी कि आज उस भूत ने इसको आंटी जो बोल दिया है। वहाँ दूसरी ओर भूतनी अपनी मम्मी के घर गई थी, अपनी मम्मी से मिलने।
अरे मम्मी मैं बड़ी दुखी हूँ, तुझे क्या पता मेरी कमर में कितना दर्द हो रहा है, लेकिन तुझे क्या लेना, तू तो अब भी सोलह साल की बनी पड़ी है। मम्मी देख मेरी कमर में रहता है बहुत दर्द।
अरे नास पीटी, कमर में दर्द वर्द तेरे कुछ ना रहता है, बस काम से बचने के तरीके हैं ये तेरे तरीके। सुधर जा, अब तेरी ये हरकतें चलेंगी ना, तेरी कल को मैं शादी कर दूंगी तो क्या तू वहाँ पर भी ऐसे ही करेगी? चल यहाँ से, बहुत आराम हुआ।
अरे ना रे ना मम्मी, सही बता रही हूँ मैं तुझे, कमर में ज़्यादा ही दर्द हो रहा है। मैं तो कह रही हूँ कोई वैद वैद से मेरे को दवाई दिला दे, फिर मत कहिए लड़की लेट गई, मुझे इसका काम करना पड़ रहा है। जल्दी दिला दे तू मुझे दवाई शवाई, बहुत कमर में दर्द रह रहा है मेरी तो।
अरे दारी, पहले तो तू एक बात बता, तू सुबह से थी कहाँ? मुझे तो तू सुबह से दिखाई ना दी कहीं भी। पहले तो तू उस कोमल से मिलने गई थी, हैं? अरे उससे क्यों मिलने जावे है तू? मत जाया कर, मुझे पसंद ना है वो कोमल वोमल, तू घूमती रहे आवाराओं की तरह।
अरे मम्मी कितना झूठ बोलेगी, मैं तो यहीं थी, कहीं ना गई थी मैं। ए जा तू वहाँ टॉयलेट में बैठी रहे है, तुझे कुछ पता भी है माँ?
ऐसे तो इल्ज़ाम मत लगा मम्मी, तूने तो हद कर रखी है, लड़की के पीछे ही पड़ी रह है। अरे ऐसे ना करा कर मम्मी, मत कर। सुसरी टॉयलेट में बैठने को कह रही है, पेट खराब चल रहा है मेरा, दस्त लगे पड़े हैं मुझे, दिन में सौ सौ बार जा रही हूँ, तुझे तो कुछ लेना देना ही ना है। देख मेरी एक एक पसली दिखने लग गई है, कितनी कमज़ोर जो हो गई हूँ मैं, अब ना दिखाई दे रहा होगा तुझे मेरा हालत।
चुड़ैल की माँ अपनी बेटी के पास से उठकर बाहर की ओर चली जाती है। उसे गुस्सा आ जाता है। एक तो उस बेचारी को लूज मोशन हो रहे थे, ऊपर से उसकी बेटी कुछ सुनती ना थी। वो बड़ी परेशान थी अपनी बेटी से। ना तो उसकी बेटी काम करती थी और ना ही घूमने से बाज आती थी। घूमना क्या, वो तो बस अपने भूत से ही मिलने की कोशिश करती रहती थी और वो फिर से अपने भूत से मिलने से पहुंच गई।
अजी सुनो जी, पूरे दिन तुम ऐसे ही घूमते रहते हो, कभी घर में भी बैठ जाया करो। तुम्हें चैन ना है, पूरी दुनिया को चैन है, लेकिन तुम, तुम में तो पहिए लगे हुए हैं, पहिए।
अरे ओए जाना, ऐसे ना कह तू, तुझे ना पता मैं तेरा कितना बेसब्री से इंतजार कर रहा था। तू ही मेरी शब है, शबा है, तू ही दिन है मेरा। I love you मेरी जान, तेरे बिना तो मेरा दिल ही ना लगता कहीं भी।
हाय भगवान, तुम्हें भी ना सुधरने का तो मौका ही ना ले रहे हो, पता नहीं कैसे हो, हर टाइम हर टाइम रोमांटिक हुए पड़े रहते हो। अरे इतना भी किसने बताया, बस ठीक है ना, मान गई मैं, मैं गुस्सा नहीं हूँ, ठीक है मेरी जान। और हाँ, जरा घर में भी रहा।
अजी मेरी जान, आपने कह दिया है तो वैसा ही होगा, हुक्म का ज़रूर पालन होगा, तुम टेंशन ना लो। मैं आजकल घर में ही रहा करूँगा, बस थोड़ा बहुत घूम लेता हूँ आपकी वजह से। आप ही तो ज़िंदगी में सिर्फ मेरी।
पहले तो आप ये बताएं, आप मेरे घर शादी का रिश्ता लेकर कब आएंगे? मैं बड़ी बेसब्र हूँ, जल्दी करें और जल्दी मेरे घर रिश्ता लेकर आएं। आज ही मेरी माँ कह रही थी मेरी किसी अच्छे भूत से शादी कर देंगी वो, फिर ना कहना कि तूने बताया नहीं, अगर मैं हाथों से निकल गई।
भूत बड़े गुस्से में बोलता है उसके रिश्ते की बात सुनकर।
क्या कहा, तुम्हारे रिश्ते वाले आएंगे? ऐसा सोचना भी मत, वरना मैं सबको मार डालूंगा, समझी? तुम सिर्फ मेरी हो, मेरी हो, मेरी हो। मैं दस साल से तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ हूँ और अब कहने की हिम्मत हुई।
भूत तो बिल्कुल भी सब्र नहीं करता और जल्दी से महक को लेकर उसके घर पहुंच जाता है, जहां उसकी मम्मी भी थी।
आंटी, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है और अभी करनी है और आपको सुनना पड़ेगा।
क्या रे, पहले तो ये बता तू है कौन और मैं तेरी क्यों सुनूं? अबे ऐसे अब ऐसे बोल रहा है जैसे तूने मुझे पैसे दे दिए हों। तू है कौन बे? चल पहले मेरे घर से निकल। और ये तेरे साथ क्या कर रहा है रे लड़की, हैं? मम्मी ये मेरा बॉयफ्रेंड है, प्लीज़ इसे ऐसी बात ना करे, ठीक है? देखो तो कितना गुड लुकिंग है दिखने में, इसकी बॉडी कितनी मस्त है मम्मी, देखो तो सही। आपको दिखाई नहीं देता क्या बुढ़ापे में? आपका चश्मा बनवाना पड़ेगा मुझे लगता है ऐसा। मम्मी देखो तो।
आंटी जी, ये लोग जो वीडियो देख रहे हैं ना, चाहे तो आप उनसे पूछ लो, मैं यहाँ का सबसे हॉट भूत हूँ और जल्दी से ये लोग सब्सक्राइब भी कर देंगे अगर आप शादी के लिए हाँ कर दें मेरी, कर देंगे ना?
शादी? अबे किसकी शादी की बातें हो रही हैं, मुझे ही ना पता, मेरे घर में शादी की बातें चल रही हैं। वैसे तुझे करनी किससे है शादी, जरा बता तो खुल के, मैं अभी शादी के मूड में नहीं। कैसी बातें कर रहे हो तुम? माँ अपने बारे में सोच रही है, माँ को ठीक से बताओ कि तुम मेरे से शादी करना चाहते हो। पागल, ठीक से बात भी नहीं कर सकते हो तुम। रुको मैं ही बताती हूँ माँ को। माँ ये मुझसे शादी करना चाहता है, आपसे नहीं। आप इस उम्र में शादी करके करेंगी क्या, पहले ये बताइए मुझे जल्दी।
हाँ हाँ आंटी, मैं आपसे शादी क्यों करूँगा भला, कैसी बातें कर रही हैं? मैं तो आपकी बेटी के लिए रिश्ता लेकर आया हूँ, जल्दी से मेरी शादी करा दीजिए। आंटी, ये आप कैसी बातें कर रही हो, अपनी शादी की बात कर रही हो?
अबे तो पहले मैं बड़ी हूँ इसकी माँ, तो मेरी तो शादी होएगी कि पहले इसकी कर दूँ? ऐसे ना होता है हमारे यहाँ, पहले मेरी शादी होगी बाद में कहीं इसकी। और जितनी जल्दी तू समझ जाए तेरे लिए उतना ही अच्छा है। अरे माँ की मजाक करने की आदत है, क्यों ना समझते हो तुम? तुम अपनी बात करो, अपने बारे में कुछ बताओ माँ को, ताकि वो खुश हो जाए और मेरी शादी तुमसे करने के लिए तैयार हो जाए। तुम खूबसूरत हो, है ना माँ? बताओ ना माँ, करोगी ना तुम मेरी शादी इससे? बोलो माँ।
क्या अपनी बेटी से प्यार नहीं है तुम्हें? अपनी बेटी की बात सुन नहीं सकती हो? तुम्हें पता नहीं है आपकी बेटी भी मुझसे बहुत प्यार करती है। जल्दी से हमारी पट मंगनी पट बिया कर दो। कुछ ऐसी कहावत है ना, सीधी तुम कर लेना, सुना मैंने दी है, चलो करो।
चल बे नास पीटे, पहले जा कहीं से मेरे लिए भी रिश्ता लेकर आ अच्छे से भूत का, जब भी मैं तेरी शादी कराऊंगी अपनी बेटी से। ऐसे कैसे अपनी बेटी की करा दूं और अपनी ना करूं? चल चल यहाँ से निकल। सुनो, मेरे पेट में बड़ी गुड़गुड़ हो रही है, कहीं रायता यहाँ बाहर ही ना फैल जाए। मैं ज़रा टॉयलेट होकर आती हूँ, इतने तुम मम्मा को कन कन्विंस कर लेना, ठीक है, वरना मेरी पॉटी निकल जाएगी। मुझे जाने दो। ठीक है मम्मी, तुम दोनों बातें करो और मैं अभी आती हूँ, और अच्छे से बातें करना। ये मेरा बॉयफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड।
चुड़ैल के पेट में बहुत ज़ोरों की दर्द हो रहा था, इसीलिए वह टॉयलेट में आकर बैठ गई और पॉटी करनी शुरू कर दी।
ए भगवान, इस टाइम ही मुझे टट्टी पट्टी आनी थी क्या? पता नहीं वो दोनों बाहर क्या कर रहे होंगे, मुझे तो बड़ी ही चिंता हो रही है दोनों की। हे भगवान, बस मम्मी मान जाए किसी तरह। मैं तो बड़ी ही दुखी हूँ, मेरी शादी क्यों ना कराती हैं ये। अरे इनके लिए लड़का ना मिलेगा तो क्या शादी ना कराएंगी।
चुड़ैल अपने आप से ही बातें करे जा रही थी। उसके पेट में बहुत ज़ोरों की दर्द हो रहा था। वहाँ बाहर की साइड दोनों भूत और चुड़ैल की माँ आपस में बातें कर रहे थे। चुड़ैल की माँ तो शादी के लिए मानने को तैयार ही ना थी।
आंटी आपको क्या परेशानी है? आपके लिए भी भूत ढूंढ दूंगा जल्दी ही। पहले आप महक की शादी तो करें मेरे साथ। देखो मैं उसको बहुत खुश रखूंगा और जल्दी से शादी कर दो, वरना मुझे गुस्सा आ जाएगा।
गुस्सा आकर भी क्या ही उखाड़ लेगा तू मेरा। चल चल नाच पीटे, मैं ना कर रही तेरे से शादी। पता चला उसे शादी करके ले गया और मेरे लिए कोई भूत ही ना ढूंढा। मैं अकेली यहाँ क्या करूँगी? मुझे तो वैसे भी रात को डर लगता है, डर। पहले मेरे लिए एक अच्छे भूत का इंतज़ाम कर जो मेरे साथ रहे, ताकि मैं डरूँ ना। हाँ नहीं तो आया बड़ा चल के अपने बारे में सोचे जा रहा है, सेल्फिश कहीं के।
अरे आंटी, वैसे तो इस उम्र में तुम्हें शादी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आप मान नहीं रही हो तो मैं आपसे प्रॉमिस कर सकता हूँ कि मैं आपके लिए एक भूत ढूंढ लूँगा। बस पहले मेरी शादी करा दें, वरना मैं पता नहीं क्या करके मानूंगा। सुधर जाओ आंटी जी आप।
धमकी किसी और को दियो, समझा? ना कराती शादी, ना कराती शादी, परे को मर जाए यहाँ से जाके। और देख कितनी बदबू आ रही है, वो अंदर टॉयलेट में और हम दरवाजे के पास खड़े हैं। अरे नास पीटे करम जले, परे को ही मर जा, मुझे भी जान दे यहाँ से। मेरे से तो बदबू से रुका ही ना जा रहा है, पता ना कैसे रुका खड़ा है तू तो गुलाम ही बन गया है बिल्कुल। अबे हट परे को, जान दे, क्यों ना हट रहा है तू?
आंटी जी चुप रहें, मैं महक से प्यार करता हूँ, बदबू बदबू सब बर्दाश्त कर सकता हूँ मैं, पर मैं आपको कैसे बताऊँ कि आप मेरी शादी करवा दो। एक तो मानने को राजी नहीं हो, ऊपर से फालतू की बकवास करे जा रही हो। ऐसा ना हो कि मैं कुछ उल्टा सीधा कर दूं, फिर आप पछताओ।
अबे मुझे धमकी वमकी मत दियो, समझा? मैं किसी की धमकी वमकी से डरने वाली ना हूँ। और तूने मुझे समझ क्या रखा है बे? तू पहले यहाँ से निकल, ये घर मेरा है, समझा? और तेरी महक है टॉयलेट में, तुझे जाना है तो अंदर जा, यहाँ पे बकवास ना कर। और मेरे में इतनी एनर्जी नहीं है क्योंकि आज मुझे कोई शिकार नहीं मिला, मैंने कुछ खाया नहीं है। दोस्तों तुम लोग पहले सब्सक्राइब करो, मेरा मूड ख़राब हो रहा है, जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब करो, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दो।
माँ, शादी के लिए मान जाओ ना प्लीज़। अब तो आंटी मैंने आपको माँ भी कह दिया है, क्यों नहीं मान रही हो? महक देख लो, तुम्हारी माँ मानने को राजी ही नहीं है। ये लोग सब्सक्राइब भी करने को राजी हैं फिर भी।
चल ठीक है, मान जाऊंगी, लेकिन पहले इन लोगों से सब्सक्राइब तो करवा। देख ले, अभी तक सबके सबों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। वीडियो तो देखे जा रहे हैं लेकिन लाइक और सब्सक्राइब ना कर रहे हैं, और मेरी खूबसूरती का एक कमेंट भी करें। दोस्तों कमेंट्स में मेरी माँ की तारीफ़ कर दो थोड़ी सी, क्योंकि मेरी माँ तारीफ़ की भूखी है। और सब्सक्राइब भी कर दें और मेरी माँ को खूबसूरत लिख दें कि हाँ वो बहुत खूबसूरत है, वो मेरी शादी के लिए मान जाएंगी फिर।
माँ, इन सबको पता है कि आप बेहद खूबसूरत हो। अब देखना आपके लिए सुंदर सुंदर कमेंट्स भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। अब तो मान जाओ मेरी सासू माँ, शादी के लिए प्लीज़।
ठीक है, अगर इन सब के सब जितने ने भी वीडियो देखी है ना, सारे के सारे सब्सक्राइब करेंगे तो मैं अगली वीडियो में तुम दोनों की शादी करा दूंगी। ठीक है नास पीटे और करमजली, इतने दफ़ा हो जाओ यहाँ से मेरी नज़रों के सामने से। <laughs> हाँ जानू, देखा माँ मान गई ना, इन लोगों ने माँ को मना ही लिया है। अब देखो ये लोग जल्दी से सब्सक्राइब करेंगे ना और माँ की तारीफ़ कर देंगे कमेंट्स में, तो माँ तो मान ही जाएगी। मेरे प्यारे subscriber, I love you subscriber, I love you.